मैं doctor Gulab Chand Meena, associate professor government PG college Bandikui. आज हम बात करेंगे BA part first, paper first, political science, राजनीति विज्ञान के मूल आधारों में अंतर अनुशासनात्मक उपागम और राजनीति विज्ञान का अन्य समाज विज्ञानों से संबंध। पिछले चैप्टर में हमने परंपरागत राजनीति विज्ञान और व्यवहारवाद, उत्तर व्यवहारवाद के बारे में बात की थी। उसी से संबंधित एक अंतर अनुशासनात्मक दृष्टिकोण है। अब ये प्रश्न उठता है कि अंतर अनुशासनात्मक दृष्टिकोण क्या है। अंतर अनुशासनात्मक दृष्टिकोण का अर्थ है कि राजनीति विज्ञान का अन्य समाज विज्ञानों के साथ कैसा संबंध होना चाहिए, राजनीति विज्ञान का अर्थशास्त्र के साथ किस तरह का संबंध होना चाहिए, मनोविज्ञान के साथ किस तरह का संबंध होना चाहिए, इतिहास के साथ कैसा संबंध होना चाहिए, आदि आदि। अन्य समाज विज्ञानों के साथ अध्ययन कोई अंतर अनुशासनात्मक दृष्टिकोण कहा गया। चूँकि राजनीति विज्ञान एक समाज विज्ञान के रूप में, एक परिवार का एक सदस्य के रूप में है, मनोविज्ञान, समाजशास्त्र, मानवशास्त्र, अर्थशास्त्र, इतिहास, मानवीय भूगोल, ये सब परिवार के सदस्य हैं और राजनीति विज्ञान की भांति इस परिवार का अन्य सदस्य एक विज्ञान के रूप में अपनी स्थिति के प्रति आश्वस्त नहीं है, किसी भी सदस्य को निजी कक्ष प्राप्त नहीं है और प्रत्येक सदस्य अन्य सदस्यों की पोशाकों को पहनने की आदत रखता है। चूँकि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, समाज में रहता है और समाज के विभिन्न क्षेत्रों में क्रियाशील रहता है। उसके जीवन के जो आर्थिक, राजनीतिक, मनोवैज्ञानिक, ऐतिहासिक, सामाजिक जो पहलू हैं, वो समाज विज्ञानों के अध्ययन का विषय यही मानव समाज, समुदाय और समाज है। निस्संदेह रूप से मानव के सामाजिक जीवन के ये पहलू एक दूसरे से अलग नहीं हैं, बल्कि जुड़े हुए हैं। इसलिए तमाम जो सामाजिक शास्त्र हैं वो भी कहीं न कहीं एक दूसरे के साथ में जुड़े हुए हैं। राजनीति विज्ञान अन्य सामाजिक विज्ञानों में से केवल एक विषय है। इसका अध्ययन क्षेत्र राजनीति से या राज्य से संबंधित माना जाता है, किंतु अन्य सामाजिक विज्ञानों के साथ भी ये पूर्ण रूप से जुड़ा हुआ है। अठारहवीं शताब्दी से पहले विभिन्न सामाजिक विज्ञान विज्ञान नहीं थे। समाज का तमाम अध्ययन दर्शन से जुड़ा हुआ था, किंतु अठारहवीं शताब्दी में फिशियोक्रेट्स तथा एडम स्मिथ ने राजनीतिक अर्थशास्त्र को एक स्वतंत्र समाज विज्ञान के रूप में प्रतिष्ठित करने की चेष्टा की। इसलिए हम कह सकते हैं कि अठारहवीं शताब्दी में भिन्न भिन्न समाज विज्ञानों को स्थापित करने की कोशिश भी की गई और उन्नीसवीं शताब्दी में इस प्रक्रिया के विरोध में आवाज़ भी उठी।
समाजशास्त्र के जन्मदाता कहे जाने वाले कां कांटे ने काम्टे ने इस बात पर जोर दिया कि तमाम सामाजिक घटनाएँ कहीं न कहीं मूल रूप से परस्पर जुड़ी हुई हैं और किसी एक सामाजिक घटना या समाज के पहलू का अध्ययन से अलग करने को उन्होंने बेकार माना। काम्टे ने इसी आधार पर एडम स्मिथ प्रथम द्वारा स्थापित राजनीतिक अर्थशास्त्र की एक समाज विज्ञान के रूप में आलोचना की। और 19 शताब्दी में कार्ल मार्क्स ने जोरदार शब्दों में इस बात का विरोध किया कि सामाजिक घटनाओं का अलग अलग अध्ययन किया जा सकता है, या यूँ हम कहें कि सामाजिक घटनाएँ एक दूसरे पर आधारित रहती हैं और एक दूसरे से संबंधित होती हैं। मार्क्स तमाम समाज विज्ञानों की एकता पर बल देता और 19 शताब्दी के उत्तरार्ध में और 20 शताब्दी के प्रारंभ में एक समाज विज्ञान के स्थान पर अन्य समाज विज्ञान की स्थापना को महत्व दिया। सामाजिक संगठनों की जो जटिलता, समाज विज्ञान के विषयों को बांटने का, समाज की जटिलताओं को देखते हुए किसी एक समाज विज्ञान के द्वारा तमाम तथ्यों का अध्ययन नहीं किया जा सकता। इसलिए समाज विज्ञान के अनेक भाग किए जिनमें सामाजिक अनुसंधान का काम आसान हो सके। अब हम देखेंगे इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोचेज, अंतर अनुशासनात्मक अध्ययन या उपागम क्या है। तो निसंदेह रूप से द्वितीय महायुद्ध के बाद समाज विज्ञानों के अध्ययन में एक नई दिशा उभरी और वह दिशा थी अंतर अनुशासनात्मक अध्ययन पद्धति, जिसका अर्थ है कि एक विशेष समाज संबंधी विषय का अध्ययन करने वाला अध्येता दूसरे अन्य विषयों के अध्ययन करने वालों के साथ बेहतर सामंजस्य बनाए रखें। और ये बात निश्चित रूप से स्पष्ट हो चुकी थी कि अनेक समाज विज्ञानों का निश्चित रूप से अलग-अलग अध्ययन फलदायी नहीं हो सकता, क्योंकि समाज एक है और समाज के विभिन्न पहलू आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, उसका अलग-अलग अध्ययन नहीं किया जा सकता। विभिन्न समाज विज्ञानों में व्यवहारवाद के जन्म के साथ ये बात अधिक स्पष्ट हो गई कि तमाम समाज विज्ञानों का अलग-अलग अध्ययन नहीं बल्कि अंतर अनुशासनात्मक अध्ययन होना चाहिए। इसे ही अंतर अनुशासनात्मक दृष्टिकोण कहा गया। राजनीति विज्ञान को एक अनुभववादी विज्ञान के रूप में, इंपीरिकल साइंस के रूप में स्थापित करने की चेष्टा की गई। व्यवहारवादी अध्ययनों की प्रवृत्ति में आशातीत वृद्धि हुई और राजनीति के अध्ययन में संस्थाओं जैसे राज्य, सरकार और सरकार के अंग आदि को महत्व न देकर मानव, मानव समूह, संस्थाओं के व्यवहार को अध्ययन का केंद्र माना गया। मानव का सामाजिक व्यवहार केवल राजनीतिक उद्देश्यों से प्रेरित नहीं होता, बल्कि उसके आर्थिक, मनोवैज्ञानिक और सामाजिक कारण भी होते हैं। इसलिए मानव के व्यवहार का अध्ययन करने के लिए राजनीति की अध्ययन की विधि को अंतर अनुशासनात्मक बनाना आवश्यक है। केवल राजनीतिक दृष्टिकोण से मानव के संपूर्ण राजनीतिक व्यवहार का अध्ययन नहीं किया जा सकता।
राजनीति विज्ञान के इतिहास में अंतर अनुशासनात्मक दृष्टिकोण की तीन विभिन्न धाराएँ स्पष्ट पहचानी जा सकती हैं, जिसमें परंपरावादी, क्लासिकल, व्यवहारवादी जिसे बिहेवियरलिज्म और मार्क्सवादी जिसे मार्क्सिस्ट धारणाओं का नाम दिया जा सकता है। पहले देखेंगे हम परंपरावादी अथवा क्लासिकी अवधारणा क्या है, दृष्टिकोण क्या है। क्लासिकी अवधारणा के अंतर्गत अंतर अनुशासनात्मक धारणा का अभिप्राय किसी विषय विशेष को अन्य विषयों के तथ्यों, तकनीकों, उपलब्धियों और परिणामों की सहायता से परिणामों की सहायता से समृद्ध और विकसित करने का व्यवस्थित प्रयत्न। विषय विशेष की समृद्धि का अभिप्राय दूसरे विषयों के तथ्यों और तकनीक को उधार लेना नहीं है। इस समृद्धि का ध्येय अन्य विषयों को आत्मसात करना, उन्हें आलोचनात्मक दृष्टि से अपनाना है, उनके स्रोतों लेखकों के प्रति खुले दिल से कृतज्ञता व्यक्त करना है। उदाहरण के लिए यदि एक राजनीति वैज्ञानिक राजनीति वैज्ञानिक राजनीतिक अध्ययन के लिए अर्थशास्त्र के तरीकों को अपनाता है तो वह अर्थशास्त्र की किसी एक तकनीक को राजनीति शास्त्र में प्रविष्ट करने के लिए कहता है। वर्तमान राजनीति सिद्धांतों में प्रयुक्त होने की वाली कई अवधारणाएँ जैसे कि भूमिका, रोल, संस्कृति, कल्चर, समाजीकरण, सोशलाइजेशन समाजशास्त्र की मुख्य धारणाओं के उदाहरण हैं। इस तरह ऑस्टिन का एक प्रभुसत्ता सिद्धांत जो विधिशास्त्र की प्रमुख धारणा है, जिसे राजनीति शास्त्र में अपना लिया गया, और राजनीति के बाजार में सौदेबाजी, बार्गेनिंग की धारणा एक ऐसी परिकल्पना है, हाइपोथेटिकल थीम है, जो अर्थशास्त्र में बहुत प्रचलित है। जब कोई राजनीति वैज्ञानिक ई एच कौर की हिस्ट्री ऑफ सोवियत रसा जैसी पुस्तक को अपने अध्ययन का आधार बनाता है तो वह एक इतिहासकार के परिणामों का उपयोग कर रहा होता है। अंतर्विषयक पद्धति अपेक्षाकृत नया शब्द है, परंतु इसका भाव राजनीतिक अध्ययन की तरह ही पुराना है। पुराने प्रतिभाशाली लेखकों के लिए मानवीय ज्ञान हमेशा सीवन रहित जाल रहा है और प्रचलित ज्ञान को नए व्यवस्थित सूत्र में बांधने का प्रयास कई दार्शनिकों और वैज्ञानिकों ने किया। अरस्तु, Saint Thomas, Hobbes, Hegel, Engels, Reichenbach आदि आदि का नाम लिया जा सकता है। 1880 तक राजनीति शास्त्र का अलग अस्तित्व नहीं था। ये दर्शन शास्त्र, इतिहास, कानून, धर्मशास्त्र जैसे विषयों की परिधि में आता था। और अरस्तु का राजनीति अध्ययन उतना ही अंतर्विषयक है जितना कि आधुनिक युग में मेरियम का। अंतर केवल इतना सा है कि जहां अरस्तु ने राजनीति को जीवन शास्त्र, जीवशास्त्र, नैतिकता, तर्कशास्त्र के साथ में जोड़ा, वह मेरियम ने राजनीति को मनोविज्ञान, मनोवेग विज्ञान, सामाजिक मनोविज्ञान के साथ जोड़ा।
सेंट ऑगस्टाइन, सेंट थॉमस की रचनाओं में राजनीति को धर्म और नैतिकता के साथ जोड़ा गया और हीगल ने राजनीति को दर्शन शास्त्र के जोड़ा और मार्क्स ने उसे अर्थशास्त्र के अंग के रूप में देखा। अब हम देखेंगे अनुभववादी दृष्टिकोण क्या था। अनुभववादी दृष्टिकोण का तात्पर्य था कि अंतर अनुशासनात्मक दृष्टिकोण की अनुभववादी धारणा अमेरिकी राजनीति विज्ञान की विभिन्न शाखाओं जैसे व्यवहारवाद, व्यवस्था विश्लेषण, सिस्टम थ्योरी में परिलक्षित होती और Charles Merriam Lasswell, Sartori, Greenstone जैसे राजनीति वैज्ञानिकों, आस्लोव जैसे अर्थशास्त्री और ग्रियर जैसे समाजशास्त्रियों की रचना में अंतर विषयक अध्ययन दृष्टि की झलक स्पष्ट नजर आती। वैज्ञानिक राजनीति क्लासिक की धारणा की अवधारणा इसके साथ अधिक जुड़ी हुई है। ये धारणा विज्ञानों, विशेषतः अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र, समाजशास्त्र में विधि, तर्क प्रतिमानों आदि की समानता पर बल देती है और विभिन्न सामाजिक विज्ञानों के साथ एक सामाजिक विज्ञान का निर्माण करने के पक्ष में। इस धारणा के अनुसार विभिन्न विज्ञान केवल केंद्रीय तत्व की दृष्टि से भिन्न है। अर्थशास्त्र का केंद्र बिंदु धन है, राजनीति शास्त्र का केंद्र बिंदु शक्ति है एवं राजनीतिक व्यवस्था और समाजशास्त्र के केंद्र बिंदु परिवार, चर्च, समूह, वर्ग जैसे सामाजिक अनुचर हैं। और इन सभी विषयों की अध्ययन विधि समान है, जिसे वैज्ञानिक विधि कहा जाता है। इन पर लागू किया जाने वाला तर्क समान है, जिसे परिमाणन, आगमन, निगमन कह करके सत्यापनीय तर्क कहा जा सकता है। और इनके प्रतिमान भी समान हैं, जिन्हें ज्ञान मूल्यांकन के प्रतिमानों के विपरीत व्याख्या के प्रतिमान कहा जा सकता है। अनुभववादी धारणा के प्रवर्तक विभिन्न सामाजिक विज्ञानों के स्थान पर एक सामाजिक विज्ञान की स्थापना करने के इच्छुक हैं और उनका विश्वास है कि विभिन्न विषय केवल सुविधा, श्रम विभाजन, विशेषीकरण तथा निपुणता के लिए विभाजित किए गए। अतः विभिन्न समाज विज्ञान के अध्ययन के लिए समान विधियों तथा प्रतिमानों का प्रयोग करें तो उनका ज्ञान भंडार आसानी से हस्तांतरित होने के साथ साथ अधिक लाभकारी हो सकता है। एक बात थी मार्क्सवादी दृष्टिकोण। अंतर अनुशासनात्मक दृष्टिकोण की मार्क्सवादी जो अवधारणा थी वो मैं कुछ सिद्धांत स्पष्ट किए। जो मार्क्सवाद के अंतर्गत ऐतिहासिक भौतिकवाद की जो अवधारणा थी अंतर्विषयक दृष्टिकोण का ही आधार थी। मार्क्सवादी चिंतन के अनुसार मानवीय इतिहास प्रगतिशील, द्वंद्वात्मक और एकताबद्ध प्रक्रिया, जिसमें इतिहास के विभिन्न तत्व, राज्य व्यवस्था, अर्थशास्त्र, समाज, संस्कृति, इन सब तथ्यों को संपूर्ण मानव इतिहास के अंगों के रूप में देखें तो उन्हें बहुत अच्छी तरह समझ सकते हैं। इन सब अंगों में अर्थव्यवस्था की भूमिका अन्य अंगों के मुकाबले में निर्णायक होती है। अतः मार्क्सवाद मानव इतिहास को उत्पादन प्रणाली में होने वाले परिवर्तनों के रूप में देखते हैं। मार्क्सवाद के अनुसार उत्पादन की मुख्य प्रणाली है कि आदिम युग, दास समाज, सामंतवाद, पूंजीवाद और समाजवाद। किसी एक विशेष ऐतिहासिक अवस्था में कोई विशेष उत्पादन प्रणाली प्रदान होती है। उत्पादन प्रणाली आधारभूत ढांचा है जिसके ऊपर कानून, दर्शाशास्त्र, राज्य व्यवस्था, नैतिकता, समाज, संस्कृति का ऊपरी ढांचा बनता है। तो ये था अंतर अनुशासनात्मक दृष्टिकोण जो निसंदेह रूप से आपके कुछ समझ आया होगा। और अंतर अनुशास अनुशासनात्मक दृष्टिकोण का तात्पर्य है, संबंध का तात्पर्य है कि राजनीति विज्ञान का अन्य समाज विज्ञानों के साथ बेहतर संबंध हो, यही अंतर अनुशासनात्मक दृष्टिकोण है। नेक्स्ट कर।